नमस्कार मित्रबंधू, आज के इस वीडियो में हम यह सीखेंगे कि कैसे हम Google Seat create करें, कैसे हम MS Excel Seat create करें, अगर हमारे पास computer या laptop उपलब्ध नहीं है, और अगर हमें Google Seat create करना हो, अगर हमें MS Excel Seat create करना हो, और वो भी mobile के माध्यम से, तो कैसे हम इसको create करेंगे? तो चलिए सुरू करते हैं, और देखते हैं कि कैसे हम create करेंगे MS Excel Seat, तो सबसे पहले आपको अपने mobile के play store options को open करना होगा, open करने के बाद यहाँ पे आपको type करना है, Google Seat, जैसे Google Seats आप type करेंगे, यहाँ पे नीचे आपको Google Seats दिखाएगा, और यहाँ पे जब आप click तो यहाँ पे दो option आ रहा है, एक uninstall का और दूसरा open का, क्योंकि मैंने इस applications को पहले ही install कर रखा है, इसलिए इसमें open option आ रहा है, जब अगर आप इसको install नहीं किये होंगे, तो यहाँ पे open के जगह पे install option आएगा, जिससे आप इस applications को install कर लेंगे, और उसके बाद इस पर work आप कर सकते हैं, तो चलिए हम इसको यहाँ से open करते हैं, open करने के बाद, यह आपका MS Excel seat जो open होता है, यहाँ पे permission मांगता है, जैसे आप अगर आप install किये होंगे, तो install करने के बाद, यहाँ पे permission मांगते जाता है, उसको हम आगे process next next करते हुए done कर देंगे, यहाँ पे हमा अनिस्टाल कर रखे थे, पहले इस पे work किये थे हम, तो पहले जितने भी हम files बनाये हुए थे, यहाँ पे देखिए, अलग-अलग जो भी हमारा file create किये थे, Google sheets create किये थे, यह हमारा बन के पहले से कुछ त्यार है, जो already है, इसमें दिखा रहा है, अब हमको अगर नया MS Excel seat ब नीचे के right corner पर यह जो plus symbol बनाया है, इस पर जैसे click करेंगे, यहाँ दो option आते हैं, एक choose template और दूसरा next new spirit seat, तो choose template और new spirit seat में अंतर क्या है, जैसे choose template का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि पहले से बना बनाया, जो हमारा slides होता है, या आपको seat होता है, वो हमारा होता है template, इस template मे पहले से आपका बना बनाया रहता है seats, जिसमें कि आपका किस area पे आपको क्या लिखना है, किस प्रकार से क्या करना है, उसका पहले से उसका बनावट रहता है, मतलब predefined जो होता है structure, जो होता है template, और यह रहता है new spirit seat, जिसमें कि हम अपने हिसाब से इसको create करते हैं, कहां हम कितने columns, कितने rows लेने हैं, कहां कैसे, क्या लिखना है, कहां text टालना है, तो हम इसके लिए new spirit seat पे click करते हैं, जैसे हम new spirit seat पे click करेंगे, हमारे पास MS Excel seats open हो जाएगा, आप देख सकते हैं, यहां पे A, B, C, D उपर लिखा हुआ है, यहां पे आगे बढ़ते हैं, तो E, F, ऐस लिखा हुआ है, यह आपका row है, तो यह column और row का जो combinations होता है, यह आपको देखने को मिलता है MS Excel seat पे, और यह जो box की तरह बने हुए हैं, जिसमें की column और row का combination है, और इसमें जो box की तरह हैं, इसको sale बोलते हैं, इस sale में ही हम किसी text को लिखते हैं, तो जैसे मान लीजे कि हम a column और one row पे अगर हमको कुछ लिखना है, जैसे तो उस पे हम click करेंगे, जैसे click करेंगे देखे, यहाँ पे अगर हम click कियें, तो यह blue से bordering हो गया, मतलब यह active हो गया sale, इसमें आप कुछ type कर सकते हैं, तो कैसे type करेंगे, तो नीचे आपको दिख रहा होगा, enter text और formula, तो य पहले हम इसमें डाल दिये, roll number, roll number, तो यहाँ हमारा roll number हो गया, अब हम यहाँ पे name ले लिए, अब यहाँ पे हम name के बाद, फिर हम यहाँ पे ले लिए, class, और class के बाद ले लिए हम यहाँ पे, बच्चे का, father name, father's name, यह हम डाल दिये, आप देखिए, जैसे हम roll number तो लिखती हैं, लेकिन roll number हमको बीच में रखना है, center में रखना है, थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे, यह अभी left side में है, इसको center में हम कैसे रखेंगे, या right में कैसे करेंगे, इसका alignment fix session कैसे करेंगे, तो इसके लिए हम नीचे रेखिएगा, एक B लिखा हुआ है, बी का मतलब होता है bold, यहाँ पे तो यह बीच में लाना है, तो यहाँ पे B के बाद एक A लिखा है, और A के just बगल में, right side में, एक drop down buttons है, इस जैसे drop down buttons पे click करेंगे, आपको यहाँ पे उस तरह से बनाया हुआ है, कि left, center और right, किसमें आप इसको रखना चाहते हैं, तो अगर center में रखना चाहते हैं, तो center वाले options पे click कर दीजिए, देखिए यह center में हो गया, अगर इसका आप color change करना चाहते हैं, तो A पे click कीजिए, और यहाँ पे आप कोई भी color ले सकते हैं, उस color का यह हो जाएगा आपका text, उसी तरह से आपको अगर यह name पे करना है, तो name पे भी आप इसको center में कर लिए हैं, इसका color कर लिए हैं, यह class है, कोई दूसरा भी color ले सक एक ही color रहता है, तो for better होता है, यह हम डाल दिये, यह हमारा उपर का heading हो गया, roll number, name, class, father name, यह हमने ले लिया, अब roll number के heading में हम roll number डालेंगे, तो roll number कैसे डालेंगे, इंटर वाले पे चले गए, one, फिर नीचे आ गया, two, यह जो हमारा, जिससे हम write कर रहा है, text, उसी में एक दिखिएगा, space के just bugle में यह inter option है, इससे हम inter होते है, three, four, five, अब यहाँ पे हम name type करते हैं, जैसे मान लीजिए, मोहन, शोहन, रोहन, उसके बाद, अम, विनचे में, अमित, शोनू, शोनू, अब यहाँ फे class है, हम डाल दीए है, जैसे इनका class है, मान लेजिए, fourth, fourth प्रrąफ्ड डाल दीए, इनका, fifth है, fifth डाल दीए है, इनका eight है, eight डाल दीए, इनका ninth है, ninth डाल दीए, इनका tenth है, स्चॉर्ट 10 लाल दियають हि हम क्लाश लाल दिये हम यहांच फाधर नेम है तो हम फाधर नेम यहांपर टाइब कर दिये महँआं णिएission महाँड ला नेम डाल दिये यांपर और जसने यहांपर हम कर दिये फिर यहां पर हम कर दिये यहां पर कर दिये फिर यहां पर कर दिये कि इस प्रकार से हम कि यह कर दिया कि आपको रौल नबर, नें्म, कलास, फादर नेम डाल दिया कि सब्सक्राइब करने के पात लिए इसको कि हम सेलेक्ट कर दिया दिया ही center में हो अब यहाँ पर बाते आती है यह तो हमारा रहा कि हमने क्लिये के सब्सक्राइब कैसे बिना है अगर इसें इसमें अगर हम और कुछ ये से टेना हो तो अंने पिद्астьने कि अगर हमको कोई टेना है ये सिब्सक्राइब कर खाना है तो शंख्या को जोड़ना है जैसे तो उसको जोड़ने के लिए हम क्या करेंगे जोड़ने के लिए एक्वल अगर हमको सम सम करना है जोड़ना है तो हम क्या करेंगे इसमें सम लिखेंगे न इसमें यहां पर एक मिनिट फर्मूला एर दिखा रहा है क्योंकि यहां पर हमने फर्मूला दिय सब्सक्राइब करने लगा अब यहां पर हमको करना है तो यहां पर हमको बॉक्स देना होगा और यहां पर जैसे हम परकार से हम प्लस 34 प्लस 45 अब बॉक्स को बंद कर दिया है जैसे हम इस पर साइन का सिंबल कियें यहां जोड़ दिया उसी प्रकार से आप यह सम कियें तो जो फर्मूला आपको यूज करना है यहां पर फर्मूला राइट करेंगे जहां पर इंटर टेक्स और फर्मूला लिखा हुआ था तो वह आप फर्मूला किसी भी रो में या कॉलम्स में आप उसको अपलाई कर सकते हैं उसको दे सकते हैं अगर किसी प्रकार से आपको कोई चीज हटाना है जैसे यहां पर हम जो जोड़े थे उसको हमको हटाना है अ देखिए यहां पर डू और लंट ब्ट करते थे ऐसे किसी चीज को इतलिक करना जैसे हम को इतलिक करना जैसे अगर हम को यह चेंज करना है तो यहां से टेक्स कलर में गए यहां से चेंज कर सकते हैं इस प्रकार से हम यहां पर इससे यह जितने option दिये हुए हैं इससे related जो भी आप comment देना, link चोड़ना, chart इंसर्ट करना, image इंसर्ट करना, यह सारे चीज इंसर्ट आप कर सकते हैं, अब बाते आती हैं कि यह हमारा तो बन के त्यार हो गया है, इसको हम भेजेंगे कैसे, इसको हम देखेंगे कैसे, तो यह यहां पर हम फिर back जाते हैं, back जाने के बाद देखिए, यह हमारा सबसे उपर, first यहां पर जो हम बनाए थे, यह हमारा बन के त्यार है, यहां पर दिखेंगे, यहां पर थ्री जो पॉइंट है, इसको हम रिनेम कर दियें, और जैसे हम यहां पर लिख दिये हैं, student details, student, student details, जो आप उस फोल्डर का नेम देना चाहते हैं, उसको आप यहां पर दे सकते हैं, student details हो गया, अब यहां पर इसको भेजने की जहां तक बात है, किसी को WhatsApp पे share करना हो, किसी को भेजना हो, तो यहां पर हम 3 पॉइंट पे क्लिक करते हैं, और 3 पॉइंट पे क्लिक करने क कि करने के बाद यहां पे cent A copy आता है, जैसे यह send A copy पे क्लिक करने के बाद यह फूछता है choose format इसको एकILY करने के बाद भेजना चाहते हैं कि PDF में भुजना चाहते है, अगर हम इसको चाहिए, तो PDF में भी बनाके भेज सकते हैं, PDF पे click की किया UK करने के बाद जैसे हम UK किए, तो यहां पे एक Share It का उप्शन खुलेगा, देखें यहां पे Share With. Share With किसको Share करना चाहते हैं? WhatsApp पे Share करना चाहते हैं? किसी को Mail करना चाहते हैं? और उसे Share करते हैं, उसमें Bold Italic अंडलाइन करना, टेक्स को बदलना, फर्मूला डालना, MS Excel Seat बनाना, इस प्रकार से हम आज सीखे हैं कि किस प्रकार से हम Google Seat यूज करते हुए MS Excel Seat बनाएं और MS Excel Seat पे हम वर्क करें, अगर आपको वीडियो पशंद आई हो तो प्लीज और प्लीज आप इस चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइ करें, अगर पुराने हैं तो इस वीडियो को अधिक से अधिक आप सेयर करें, धन्यवाद